कन्नड़ा इंडस्ट्री से एक ऐसी मास्टरपीस फिल्म निकल कर आई है जिसने एक्चुअल में फिल्म मेकर्स को ये सिखा दिया है कि फिल्म पैसा फूकने से नहीं बनती बल्कि लगन और मेहनत से बनती है। बात कर रही हूँ तीस सितंबर को रिलीज हुई मास्टरपीस फिल्म कांतारा की। कांतारा को सुपर डुपर हिट कराने के लिए फिल्म मेकर rishab shetty ने किन किन खास चीजों को तवज्जो दी थी आपको इस वीडियो में बताऊंगी, बने रहिएगा मेरे साथ वीडियो के लास्ट तक। कांतारा आखिर किन चीजों की वजह से हिट हुई है आपको इस वीडियो में बताएंगे। कांतारा की इतनी भारी भरकम सक्सेस के पीछे का राज जानने के लिए चलिए देखते हैं फिल्म के कुछ बिहाइंड द सीन्स। कांतारा का अर्थ ही होता है मिस्टीरियस फॉरेस्ट। जंगल की कहानी की पूरी शूटिंग कन्नड़ा के एक जंगल में हुई थी। शूट के लिए छोटे-छोटे घरों की डिमांड थी, जिसे पूरा करने के लिए मेकर्स ने यहाँ घर बनवाए थे। घर बनाने के लिए वहाँ के लोकल लोगों की हेल्प ली गई थी। कांतारा एक ऐसी फिल्म है जिसमें किसी भी तरह के स्पेशल इफेक्ट और सीजीआई का इस्तेमाल नहीं किया गया है। फिल्म के सीन को रियल दिखाने के लिए ज्यादातर सीन रियल ही क्रिएट किए गए थे। आपको याद होगा कि फिल्म में एक ऐसा सीन दिखाया गया है जिसमें जंगल से धुआं उड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। इस सीन को करने के लिए किसी भी तरह के स्पेशल इफेक्ट का इस्तेमाल नहीं किया गया था, बल्कि रियल स्मोक जंगलों में उड़ाया गया था, जिससे सीन पूरा ऑथेंटिक लग सके। फिल्म में बहुत से ऐसे भी सीन हैं जहां लोगों की भीड़ लगी हुई है, एक ही फ्रेम में कई सारे लोग नजर आए हैं। दूसरे डायरेक्टर्स ऐसे सीन को करने के लिए जूनियर आर्टिस्ट हायर करते हैं और बदले में उन्हें छोटे से सीन के लिए अच्छी खासी फीस देनी पड़ती है। लेकिन कांतारा के कर्ता धर्ता rishab shetty ने क्राउड वाले सीन को शूट करने के लिए किसी भी जूनियर आर्टिस्ट को कास्ट नहीं किया था, बल्कि वहीं के लोकल लोगों को सीन का हिस्सा बनाया था। हाँ, बदले में rishab shetty ने उन्हें भी किसी भी तरह की फीस नहीं दी थी, लेकिन उनके खाने पीने का पूरा बंदोबस्त करवा दिया था। इसी तरह आपको कांतारा फिल्म का वो सीन जरूर याद होगा जिसमें एक्टर rishab shetty दो बैलों के साथ नजर आ रहे थे। ये सीन काफी ज्यादा लोकप्रिय बना था। इस सीन को करने के लिए भी किसी भी तरह के स्पेशल इफेक्ट का इस्तेमाल नहीं किया गया था, बल्कि असली बैलों के साथ rishab shetty ने उस सीन को पूरा किया था। इस सीन का फाइनल टेक लेने से पहले कई दिन तक rishab shetty ने बैलों को पकड़ने की प्रैक्टिस की थी। इस रिहर्सल के दौरान उन्हें काफी बार चोट का सामना भी करना पड़ा था। बैलों को पकड़ने की प्रैक्टिस में वहां के लोकल गांव वाले भी उनका साथ देते थे। वो बिल्कुल देहाती स्टाइल में जानवरों को काबू करने की ट्रेनिंग rishab shetty को दिया करते थे। फिल्म में पुलिस ऑफिसर का किरदार निभाने वाले कलाकार ने भी इस फिल्म को मास्टरपीस बनाने के लिए अपने बालों का सेक्रीफाइस किया था। जंगल से गांव वालों को बाहर निकालने के लिए आए ऑफिसर के अपीयरेंस की बात की जाए तो उनका look rough and tough police वाले की तरह था, जिसके सर पर एक भी बाल नहीं होते।
लुक को कंप्लीट करने के लिए ये एक्टर हकीकत में गंजे हुए थे। पूरी फिल्म की शूटिंग के दौरान इन्होंने अपने आप को गंजा ही रखा था। फिल्म की शूटिंग से एक महीने पहले ही पूरी यूनिट ने नॉनवेज खाना खाना छोड़ दिया था। शूटिंग के दौरान भी यूनिट के किसी भी मेंबर ने नॉनवेज खाने को हाथ तक नहीं लगाया था। यहाँ तक कि सेट पर कोई जूते चप्पल पहनकर भी नहीं जाता था, फिर चाहे वो कोई सीनियर एक्टर हो या फिर कोई जूनियर आर्टिस्ट। कांतारा की सुपरहिट होने के पीछे मेकर्स की जीतोड़ मेहनत तो है ही, लेकिन उसके साथ साथ फिल्म के प्रति उनके रिस्पेक्ट और उनका डेडिकेशन भी फिल्म को सुपर डुपर हिट बनाता है। दोस्तों, कांतारा को रिलीज हुए एक महीना हो चुका है, लेकिन फिर भी फिल्म की तारीफ लोगों की जुबान पर बनी हुई है। कांतारा एक ऐसी फिल्म बन चुकी है जो भारतीय सिनेमा के इतिहास के पन्नों में अपना नाम सुनहरे अक्षरों में दर्ज करा चुकी है। कांतारा फिल्म से जुड़ा हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, जिससे हमारी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे।